Guys, good morning, welcome back to my channel. मैं हूं annu chhabra. आप सोच रहे होंगे कि आज ये डिफरेंट बैकग्राउंड और डिफरेंट मी के साथ मैं वीडियो कैसे शूट कर रही हूँ। सो गाइस, आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ day in my life kind of video. मैंने सोचा मैं क्यों ना आपके साथ इस तरह के वीडियोस भी शेयर करूँ, समथिंग व्लॉग या कुछ भी पर्सनल टच मेरी लाइफ का, ताकि we can connect मोर और हम एक अच्छा सा कनेक्शन क्रिएट कर पाएं। सो गाइज, मैं हूँ आज अपनी मम्मा के घर। मुझे यहाँ एक दिन के लिए आना था, तो मैंने सोचा why not मैं यहाँ का कुछ व्लॉग आपके साथ शेयर करूं। आज का दिन काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है। सबसे पहले अपने पापा की एक रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करूंगी जो काफी स्पाइसी और चटपटी है। अगर आपको स्पाइसी खाना पसंद है तो उस रेसिपी को जरूर चेकआउट कीजिएगा, काफी अच्छी है, आपको I am sure काफी पसंद आने वाली है। और उसके बाद भी काफी कुछ होने वाला है। सो गाइस, स्टार्ट करते हैं आज का दिन। गाइस, अभी टाइम हुआ है साढ़े दस बजे हैं। मैं जस्ट उठी हूँ और अभी तक नाइट सूट में ही हूँ क्योंकि रात को बच्चों ने काफी मस्ती की है लेट नाइट तक मम्मी के साथ, और डार्क सर्कल इस वक्त मेरे काफी हॉरिबल लग रहे हैं। अब मैं फटाफट से ब्रेकफास्ट करूंगी और रेडी होने के बाद आपसे मिलती हूँ। बच्चे अभी तक सो रहे हैं। सो गाइस, अब मैं रेडी हूँ। तो अब सबसे पहले पापा, क्योंकि सब्जी बनाने के लिए बिल्कुल रेडी खड़े हैं, तो हम पहले पापा को ही शूट कर लेते हैं। ये बच्चे अब उठ के नहा रहे हैं। चलो, ये है पापा, अगर आपको याद होगा लास्ट वीडियो में भी आपने देखा था। तो पापा रेडी हैं और सब्जी सबसे पहले दिखाओ कि हम क्या बनाने वाले हैं।
डंठल,
दिखाओ कहाँ है। ये है danthal ki sabzi, गोभी के डंठल।
गोभी का डंठल है।
हाँ, जो कि हम गोभी के पीछे जब डंठल होता है उसे हमने ये वॉश करके अच्छे से कट कर लिया है।
और दस मिनट इसको गर्म पानी में उबालना है।
अच्छा, दस मिनट के लिए इसे गर्म पानी में बॉईल करना है।
जो उसकी मिट्टी विट्टी है ना, कि डस्ट वगैरह जो उसकी मिट्टी विट्टी,
अच्छा, ताकि ये अच्छे से साफ हो जाए, इसमें से सारी डस्ट निकल जाए। तो अब ये वॉश है।
खुले बर्तन में उबालने हैं, खुले बर्तन में।
अच्छा, खुले बर्तन में इसे उबालना है, ठीक है। अब ये रेडी है बिल्कुल।
हम बिल्कुल रेडी है।
तो अब क्या करना है, मसाले क्या हैं?
पहले जीरा डालना है, पहले तो वो चाहे सरसों तेल में बनाओ चाहे रिफाइंड में बनाओ, वो तुम्हारी मर्जी है।
अच्छा ठीक है, अभी हम रिफाइंड यूज कर रहे हैं।
ये रिफाइंड है,
अच्छा ठीक है, इतना सारा ऑयल
थोड़ा ज़्यादा डल गया, कम कर
ज्यादा डल गया। अच्छा, कम करे। हाँ अब ठीक है, अभी रिफाइंड थोड़ा पापा ने कम कर दिया है।
अपने हिसाब से डाल सकते हो।
हाँ ठीक है, अपने हिसाब से डाल सकते हो। अब यहाँ पे कुछ मसाले मिक्स कर रहे हैं।
जीरा धनिया सूखा
अच्छा, ये एक कितना जीरा है?
थोड़ा सा, मतलब डंठल के साथ तीन पाउंड डंठल है, तो तीन पाउंड डंठल है,
अच्छा, साढ़े सात सौ ग्राम डंठल है हमारे पास।
एक चम्मच जीरा और एक चम्मच आधा चमचा साबुत धनिया,
तो एक चम्मच जीरा और एक चम्मच, अच्छा आधा चम्मच साबुत धनिया। अब ये तेल गर्म होने के बाद इसमें डाल दिया।
बस फटाफट।
हो गया।
हम्म।
अब उसके साथ ही डंठल डाल देना, मसाले बाद में डालने हैं,
अच्छा, पहले डंठल डालने।
जैसे कि मसाले जलेंगे नहीं हमारे। ठीक है, ठीक है।
अच्छा, मसाले जलेंगे नहीं। ठीक है।
अब ये देख रहा, अब ये देख,
अब ये एक और मसालों का मिक्सचर,
हल्दी,
हल्दी एक चम्मच।
हाँ एक चमचा, मिर्च लाल अपने अनुसार,
अच्छा, ये तो बहुत तीखा हो गया।
नहीं नहीं तो ठीक है।
अच्छा, इतना सारा नमक।
ये हाँ, सूखा धनिया,
हाँ, सूखा धनिया।
ठीक है, और गरम मसाला
हम्म। गरम मसाला
एक चमचा,
एक चम्मच से बहुत ज्यादा है ये। हम्म।
हींग,
अच्छा, हींग भी डलेगी।
मर्जी है डालनी है डालो, नहीं डालनी नहीं डालो, देगी मिर्च,
अच्छा, देगी मिर्च, ये कलर के लिए,
हाँ कलर के लिए, कसूर की मेथी,
कसूरी मेथी।
ठीक है, किचन के किचन किचन गन, हाँ ठीक है।
अच्छा ठीक है। लॉट्स ऑफ मसाले गाइस, किचन किंग भी। अच्छा ठीक है।
और अनारदाना थोड़ा सा पिसा हुआ, ज़्यादा नहीं डालना, बस जरा सा डालना, अपने हिसाब से डाल सकते हो।
अच्छा, थोड़ा सा पिसा हुआ। ठीक है ठीक है।
और सुंड थोड़ी पिसी हुई
ये सौंठ, अच्छा वो सुंड, हाँ सॉरी, वो अदरक का पाउडर, Ginger powder.
सुंड, बस। और ये डाल के और ये इसमें डाल देना है
हम्म। अच्छा, ये इसमें डाल देना। लॉट्स ऑफ मसाले विद डंठल। danthal ki sabzi है ना या मसालों की सब्जी है?
डंठल की, डंठल में हिलाना है इसको।
अच्छा, अच्छे से मिक्स करना है।
मसाले ऊपर बाद में डालना, नहीं जल जाएंगे नीचे, तो पहले डाल दो,
हाँ, नीचे डालेंगे तो जल जाएंगे। ठीक है।
ठीक है।
हम्म।
अब पानी डाल दो, हटो, बताता हूँ, दो कटोरी
पानी कितना? दो कटोरी पानी।
बताता हूँ कितना डालना है, बाद में सुखाना है, मतलब इसको तो बस गलाना है, गलाने के,
बस गलाने के लिए पानी डालना है ना।
हाँ
हम्म, ठीक है। ये दो कटोरी पानी गया इसमें। और अब अच्छे से मिक्स, कुकर को बंद। और इसको कितना सीटी लगवानी है?
पाँच छह सीटी। उसके बाद देख लेना, अगर पानी होगा तो पानी सुखा लेना है,
अच्छा ठीक है, पांच छह सीटी। और उसके बाद पानी होगा तो खोल के ओपन करके लिड को सुखाना है ना।
हाँ सुखाना है, सुखाना है।
तो गाइस आपने देखा कि सब्जी अभी कुकर रख दिया है गैस पे।
दो सीटी के बाद सिम कर देनी है फिर।
अब ये मसालों के साथ डंठल की सब्जी है या डंठल के साथ मसालों की सब्जी है, लेकिन ये बहुत ही यमी बनती है और सर्दियों में तो डंठल काफी अच्छे भी आते हैं, तो ये काफी यमी सब्जी बनती है। आप इसे जरूर ट्राई करना और मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताना कि आपको कैसी लगी। से हाय हाय बज रही है, हाय गाइस, ऐसे जोर से।
Bye bye.
सो गाइस, आगे का प्लान ये है मुझे कि आ, मुझे जाना है मार्केट। यहाँ से रानीबाग की मार्केट काफ़ी पास है। मुझे अपनी पुरानी ओल्ड ड्रेस को थोड़ा रीवैम्प करना है, तो उससे रिलेटेड मुझे कुछ स्टफ चाहिए, तो वही मुझे मार्केट से लेने जाना है और कुछ रैंडम शॉपिंग, क्योंकि जब भी मैं यहाँ आती हूँ तो यहाँ की मार्केट जो है वो मुझे काफ़ी, मैं बचपन से वहाँ जा रही हूँ और मुझे काफ़ी आइडिया है उस मार्केट का, तो इसलिए मैं वहाँ जाऊँगी आज। और उसके बाद आज मम्मा को जाना है किसी फंक्शन पर, कोई शादी का फंक्शन है, तो उनका मैं मेकअप करने वाली हूँ। उसका वीडियो भी मैं शूट करूँगी, जो कि शायद इस व्लॉग के बाद आएगा मे बी। जो ड्रेस मैं रीवैम्प करने वाली हूँ, अगर आप उसका वीडियो देखना चाहते हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, मैं ज़रूर बनाना चाहूँगी उसके ऊपर वीडियो कि मैं उसको रीस्टाइल कैसे कर रही हूँ फिर से। इस वक्त टाइम हो रहा है ढाई बज रहे हैं दिन के, तो अब मैं लंच करूंगी, उसके बाद फिर मैं मार्केट जाऊंगी और then मैं आकर अपनी मम्मी का मेकअप करूंगी। तो अब देखते हैं हमारी danthal ki sabzi रेडी हुई है कि नहीं हुई है, क्योंकि खुशबू बहुत अच्छी आ रही है और सीटियां भी उसमें पाँच से छह लग चुकी हैं। मैं सजेस्ट करूंगी इतने ज्यादा मसाले, बहुत ज्यादा मसाले वैसे तो पापा बहुत डालते हैं, क्योंकि ये बड़ी वंस इन अ वाइल हम सब्जी बनाते हैं। दाल के साथ काफी अच्छी लगती है, अगर प्लेन दाल हो मूंगी की तो उसके साथ ये थोड़ी स्पाइसी चटपटी सी सब्जी काफी अच्छी लगती है। आप अपने अकॉर्डिंगली थोड़े मसाले ऊपर नीचे कर सकते हैं, लेकिन इस इन मसालों के साथ काफी मतलब स्पाइसी सा बनता है ये। तो आप जरूर ट्राई कीजिएगा और नीचे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि कैसा लगा। सो देखते हैं कि हमारी सब्जी कैसी बनी है। सो, अब ये डंठल हमारे रेडी हैं, इसके ऊपर मम्मा ये हरा धनिया डाल रही हैं और ये बिल्कुल स्पाइसी से लग रहे हैं इस वक्त। You can see कि कितना मसाला है अभी तक कुकर में बाकी है। ओ my God. मैं इसको, इस डंठल को मैं ट्राई करने वाली हूँ, जो कि बिल्कुल मसाले से लबाबदार है और काफी स्पाइसी और यमी लग रहा है। It's too good. आपको क्या खाना है?
कुछ भी बनाओ सिवाय ब्रेड पकौड़ा, अगर बनेगा तो आ, बनेगा तो आलू वाला।
आलू वाला ब्रेड पकौड़ा। और तूने?
मक्खी
मकेन नहीं बनाएंगे हम,
यार मक्खी मक्खी जल्दी बन जाते हैं,
जल्दी बन जाते हैं।
फिर पॉपकॉर्न बना दो।
पॉपकॉर्न खा लो,
ठीक है, पॉपकॉर्न बनाओ।
नहीं, मैं नहीं खा रही पॉपकॉर्न।
हेल्दी ऑप्शन होना चाहिए।
तो ब्रेड पकौड़ा बना दो आलू वाला।
हाँ।
सो गाइस, अब सीन यहाँ पर ये है कि मम्मा अब फाइनली ब्रेड पकौड़ा बना रही है। काफी ज्यादा लड़ाई के झगड़े के बाद यही डिसाइड हुआ है कि हम अब ब्रेड पकौड़ा बनाएंगे, क्योंकि बाहर बारिश हो गई है और मार्केट भी कैंसिल हो गया है।
हम पॉपकॉर्न बना रहे हैं।
और विहान को चाहिए पॉपकॉर्न, इसलिए उसके लिए पॉपकॉर्न बन रहा है। सो, इसके बाद मैं मम्मा का मेकअप करूंगी और उसके बाद हम घर के लिए निकलेंगे। मैं व्लॉग यहीं पर एंड करूंगी फ्रेंड्स। I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। सो गाइस, मैं चलती हूँ अब और आपसे मिलती हूँ अपने अगले वीडियो में। Till then take care, bye bye.